दोस्तों, आज हम पोहे से बहुत ही कम तेल में क्रिस्पी और बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बना के तैयार करेंगे। ये नाश्ता ना सभी को पसंद आएगा, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर नाश्ता बनाने के लिए मैंने एक कप पोहा लिया है। पोहे को डाल देंगे हम बाउल के अंदर। यहाँ पर पोहा आप कोई भी ले सकते हैं। तो हमें करना क्या है, पानी डालकर हम पोहे को दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे। इससे क्या होगा ना, पोहे के अंदर का जो डस्ट है पूरा निकल जाएगा। और ये देखिए मैंने पानी निकाल लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक यहाँ मैंने आधा चम्मच डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल दें। और नमक के साथ में हम डालेंगे दही। दही यहाँ मैंने आधा कप लिया है। यहाँ पर दही डाल के हमें सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें यहाँ खट्टी दही का यूज़ करना है। तो यहाँ पर पोहा और दही अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो पाँच मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं पोहा अच्छे से फूल गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। तो बस हमें इसे करना क्या है, अच्छे से हमें पोहे को मैश कर लेना है और इसका हमें एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं डो हमारा तैयार हो गया है। तब हम इसमें डालेंगे सूजी। यहाँ पर सूजी मैंने वन फोर्थ कप ली है और आप सूजी की जगह रवे का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च। लाल मिर्च को मैंने इस तरह से पतला पतला काट लिया है। और साथ में हम डालेंगे कड़ी पत्ते। कड़ी पत्तों को भी मैंने इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है। और आपके पास में इस तरह की लाल मिर्च नहीं है तो आप चिली फ्लेक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम सूजी को डो के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर डो मुझे थोड़ा सूखा लग रहा है तो अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो डो के अंदर हम एक से दो चम्मच पानी मिला देंगे। एक बात का ध्यान रखें, डो के अंदर पानी ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो डो हमारा ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो हमें करना क्या है, तो बस इस तरह से प्लेट से हम ढककर पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। रेस्ट देने से क्या होगा ना, हमने जो सूजी डाली है ना वो अच्छे से फूल जाएगी, यानी सॉफ्ट हो जाएगी। यहाँ पर मैंने हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लिया है और तेल लगाकर हम इसका डो तैयार कर लेंगे। जैसे हम रोटी बनाते हैं तो डो तैयार करते हैं ना गेहूं के आटे का, बस हमें वैसे ही डो तैयार करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हाथों में मैंने तेल लगा लिया है और तेल लगाने के बाद में डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेके इस तरह से हम बॉल बना लेंगे। और बॉल बनाने के बाद में हथेली से इस तरह से चपटा कर लेंगे और बीच में से इस तरह से उंगलियों से हम होल कर देंगे सेंटर में। जैसे हम मेंदू वड़ा बनाते हैं ना, बस हमें वैसे ही बना के तैयार करना है। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। ये देखिए मैंने इस तरह से सभी नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। इस नाश्ते को हमें स्टीम करना है। तो स्टीम करने के लिए यहाँ मैंने एक छन्नी ली है और छन्नी के अंदर हम इस तरह से तेल लगा देंगे। और आपके पास में छन्नी नहीं है तो इडली मेकर आता है ना, उसमें भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने छन्नी में तेल लगा दिया और तेल लगाने के बाद में हम सभी नाश्ता इस तरह से छन्नी के अंदर रख देंगे।
तो चलिए हम नाश्ते को स्टीम कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई के अंदर पानी पहले से गर्म होने रख दिया था। तो बस इस तरह से कढ़ाई के ऊपर हम छन्नी रख देंगे और ढककर 10 मिनट तक हम स्टीम करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं तो चलिए हम इसे चेक कर लेते हैं। और ये देखिए हमारे नाश्ते का कलर है चेंज हो गया है तो गैस बंद कर देंगे और पूरी तरह से हम ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर नाश्ता हमारा पूरी तरह से ठंडा हो गया है और हमने छन्नी के ऊपर तेल लगाया था ना तो ये देखिए नाश्ता कितने आराम से निकल गया है। तो चलिए हम तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए यहाँ मैंने पैन गैस के ऊपर रख दिया और एक चम्मच हम तेल डाल देंगे और तेल गर्म होने के बाद में एक चम्मच हम राई डाल देंगे, राई को तड़कने देंगे और तड़कने के बाद में हम इसमें थोड़ी सी डाल देंगे कड़ी पत्ते और कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और साथ में दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और हरी मिर्च को हम तेल के अंदर अच्छे से भून लेंगे। वैसे तो इस नाश्ते में तड़का लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बिना तड़के के ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है। लेकिन नाश्ते को थोड़ा अलग फ्लेवर देने के लिए हम इसमें तड़का लगाएँगे। तो ये देखिए मैंने नाश्ते को पैन के अंदर डाल दिया है। तो यहाँ तड़के के अंदर हमें नाश्ते को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इस नाश्ते को ज़्यादा चटपटा बनाना है तो नींबू का रस भी ऊपर से डाल सकते हैं। और ये देखिए pohe ka nasta बनके तैयार हो गया है। ये नाश्ता ना पूरी तरह से हेल्थी है क्योंकि इसमें हमने बहुत ही कम मसालों का यूज़ किया है और साथ में हमने तेल का भी इस्तेमाल बहुत ही कम किया है। और ये देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं तो आप इसे सॉस और चटनी के साथ में इंजॉय करें। इस नाश्ते को एक बार घर में ज़रूर बना के देखें। तो अगली मुलाकात होगी नई रेसिपी के साथ में।